नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम फिर से गोपालगंज पहुंच चुके हैं। आज जो है दुर्गा पूजा का लास्ट दिन है। कल जो rajadal के पास जो भगदड़ मची, जिसमें तीन लोगों की मृत्यु हो गई, दो महिलाएं और एक बच्चे की। तो चलिए आप लोगों को दिखाते हैं कि हादसा के बाद मेला में माहौल क्या है, क्योंकि आज जो है दुर्गा पूजा मेला लास्ट दिन है और लास्ट दिन में हम लोग अभी लगभग आठ बजे रात के करीब पहुँचे हैं यहाँ पे। तो यहाँ शिव दल है, शिव दल बना हुआ है जो हैदराबाद का काली मंदिर यहाँ पे बना हुआ है। तो चलिए आप लोगों को दिखाते हैं। और शिव दल के सामने शंकर भगवान का बहुत विशाल प्रतिमा रखा गया है, उसको भी आप लोगों को दिखाएंगे। और भीड़ की कमी नहीं है भाई, कल हादसा हुआ तो क्या हुआ, मगर मेला में लोग आने से नहीं डरे हुए हैं। देख सकते हैं आप लोग शिव दल की कितना सुंदर पंडाल यहाँ पे बना हुआ है। और ये देखिए शंकर भगवान का प्रतिमा कितना सुंदर और कितना बेहतरीन तरीके से यहाँ पे लगाया गया है कि लोग आएंगे तो यहाँ पूजा पाठ के साथ साथ सेल्फी भी लेने में कोई कमी नहीं रह जाएगी। देख सकते हैं बहुत सुंदर ये भी पंडाल बना हुआ है जो शिव दल के नाम से बना हुआ है, देख सकते हैं। और मेला में कल जो माहौल था वो आज भी माहौल है। देख सकते हैं आप लोग शिव दल में हम लोग आए हुए हैं और माहौल बिल्कुल सेम टू सेम है, कोई लोगों में डर नहीं है। अब देखते हैं यहाँ पे बच्चे आए हैं, बुजुर्ग आए हैं कि नहीं, क्योंकि प्रशासन द्वारा एकदम रिक्वेस्ट किया गया है, न्यूज़ द्वारा, यूट्यूबर द्वारा कि भाई बच्चों को लेके नहीं आना है, बुजुर्ग को नहीं लेके आना है। तो देखते हैं, चलिए वीडियो में बने रहिए। अभी चलते हैं भवानी दल। जब तक के शिव दल में आप लोग माता रानी का दर्शन कर लीजिए, उसके बाद हम लोग चलेंगे भवानी दल। देख सकते हैं आप लोग शिव दल में भी बहुत विशाल प्रतिमा रखा गया है और बहुत सुंदर प्रतिमा रखा गया है। देख सकते हैं आप लोग भाई गोपालगंज में पंडालों की कमी नहीं है, एक सौ एक पंडाल आप लोग को मिलेगा। पूरा गोपालगंज में कोई गली, कोई मोहल्ला, कोई ऐसा रास्ता नहीं है जिस पे कि सजावट ना किया हो, जिस पे कि पंडाल ना बना हो। देखिए अभी भवानी दल में आ चुके हैं और भवानी दल में भी रौनक ज़बरदस्त। देखिए कितने छोटे छोटे बच्चों को लेके आए हैं। कल हादसा हुआ है मगर इन लोगों को मानने वाले नहीं हैं। देख सकते हैं आप लोग एकदम मतलब चल रहे हैं, बच्चों को दे दिए, पतिदेव लेके घूम रहे हैं। मतलब कि कहीं ना कहीं लोगों में डर नहीं है, खौफ नहीं है। इतना सारा होने के बाद भी लोग डर जाते हैं, मगर लोगों में डर नहीं है। और बिंदास देखिए, मुमकिन नहीं तो आठ और नौ के बीच में हम लोग यहाँ पे आए हैं भवानी दल में। और देखिए छोटे छोटे बच्चों को देख रहे हैं कि ये लोग हंसते हुए लेके जा रहे हैं, मतलब कि इनको एकदम डरे नहीं है कि हाँ मेला में हादसा हुआ था। हमें लग रहा है इन लोगों को मालूम ही नहीं है, न्यूज़ देखते ही नहीं है। अरे देखे तो होंगे मगर डरे नहीं है भाई, चल दिए हैं। देख सकते हैं कितने छोटे छोटे बच्चों को लेके आए हैं। चलिए अभी हम लोग भवानी दल में पहुंचने वाले हैं जो मोहनिया चौक पे बना हुआ है। ये भी पंडाल बहुत सुंदर और बहुत प्यारा बना हुआ है।
और गोपालगंज में पंडालों की कमी नहीं है, क्योंकि कोई गली या कोई मोहल्ला ऐसा नहीं है जहाँ पे पंडाल ना बना हो। तो चलिए माता रानी का दर्शन कीजिए और दिखाते हैं आप लोग को भवानी दल। देख सकते हैं कितना सुंदर भवानी दल का यह पंडाल बना हुआ है। और हादसे के बाद भाई हर पंडाल वाले, हर प्रशासन जो है एकदम सतर्क हैं। कहीं पे भी दस आदमी को इकट्ठा नहीं होने दे रहे हैं, रास्ता चल रहा है तो चलने दे रहे हैं। ये माहौल तो देखने को मिला है, मगर महिला और बच्चे लेकर जो भी आने वाले हैं डरे नहीं हैं। तो चलिए वीडियो करते हैं पे एंड। आप लोग को यह वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताइएगा। अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।